हाय दोस्तों, मेरा नाम है शुभम, आप देख रहे हैं Shubham Mobiles. दोस्तों आज हम Full Review करेंगे Samsung guru music 2 का। दोस्तों इसमें जियो सिम चलती है या इसमें कॉल रिकॉर्डिंग है या नहीं, सब आपको मैं बताऊंगा, लेकिन वीडियो को पूरी देखिएगा। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तभी तो ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मेरी आएंगी। चलिए दोस्तों देखते हैं वीडियो को। दोस्तों आ चुका है हम पे सैमसंग का guru music 2, काफ़ी पॉपुलर सेट है। इसका आज हम Full Review करेंगे। मैं डिटेल में आपके क्वेश्चंस के सबके आंसर भी दूंगा, क्या क्या इसमें है, इसमें कॉल रिकॉर्डिंग होती है या नहीं होती। चलिए दोस्तों करते हैं इसका रिव्यू। दोस्तों ये हमारे सामने सेट है, देख सकते हैं पूरा ये हमें प्लास्टिक बॉडी में मिलता है। आप देख सकते हैं साइड में जो ग्रीन कलर की पट्टी है वो काफ़ी अच्छी लगती है, और ऊपर की तरफ हमें इसमें ईयरफोन लगाने का ऑप्शन भी मिलता है। ईयरफोन हमें बॉक्स में भी मिलती है। और दोस्तों ध्यान रखिए, इसके नकली सेट मार्केट में काफ़ी आ चुके हैं, तो ध्यान से इसको अच्छी ऑथराइज शॉप से ही फ़ोन को लीजिए और बिल वगैरह भी अपना लीजिए। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे भी हमें ग्रीन कलर की आउटलाइन मिलती है। इसमें नीचे की तरफ हमें माइक का ऑप्शन मिलता है, साइड में हमें माइक्रो यूएसबी चार्जिंग पॉइंट मिलता है। इसमें हमें पीछे हमें स्पीकर और ऊपर की तरफ हमें एलईडी टॉर्च लाइट मिलती है। पहले हम इसकी एलईडी टॉर्च लाइट जला के दिखा देता हूँ आपको कि एलईडी टॉर्च लाइट हमें कितनी अच्छी मिलती है। दोस्तों एलईडी टॉर्च लाइट इसकी बहुत अच्छी मिलती है हमें, ये देख सकते हैं। इस सेट को मैंने 2-3 महीने यूज़ भी करा है, मेरे एक सेट मेरे घर पे भी रहता है ये। तो मैं आपको बताऊंगा कि इसका Full Review. इसकी दोस्तों जो माइक की क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी सुपर है, और जो इसकी स्पीकर की क्वालिटी है वो थोड़ी आपको नॉर्मल मिलती है, आवाज़ इसकी नॉर्मल आती है, लेकिन जो आप जिससे बात करते हैं और सुनते हैं उसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलती है हमें। और जो हमें इसका स्क्रीन साइज़ मिलता है वो 5 पॉइंट सेंटीमीटर का मिलता है, 5.1 सेंटीमीटर का टीएफटी डिस्प्ले मिलती है हमें इसमें। हम इसमें माइक्रो एसडी कार्ड तो लगा ही सकते हैं, तो हम इसमें म्यूज़िक प्लेयर भी चला सकते हैं। एफएम रेडियो है, लेकिन एफएम रेडियो विद रिकॉर्डिंग नहीं है इसमें।
और टॉर्च मैंने आपको बताई दी है, इसमें टॉर्च है। और दोस्तों कुछ टाइम आप इसको यूज़ करेंगे तो ये बटन फेड होने लग जाते हैं। ये जो रबड़ में हमें बटन दिए गए हैं ये कुछ टाइम बाद फेड हो जाते हैं, तो ये मुझे थोड़ी बात बुरी लगती है। और इसका जो बैटरी बैकअप है 800 सौ एम एच की हमें इसमें बैटरी मिलती है। बैटरी बैकअप दोस्तों इसका काफ़ी अच्छा है। अगर आप कॉलिंग पे इसको यूज़ करेंगे तो दो से तीन दिन तो आपका चली जाएगा। डिपेंड करता है आपके यूजेस के ऊपर, आप ज़्यादा ही कॉल करते हैं तो आपका एक दिन भी चल सकता है। और मैं आपको कुछ इसके अंदर के फंक्शंस दिखा देता हूँ कि इसमें रिकॉर्डिंग मिलती है नहीं मिलती। तो दोस्तों देख सकते हैं, हम जाते हैं सेटिंग्स में, यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोन में, कॉल्स में भी जाके देख लेते हैं हम, network, memory, reset, display. Display में दोस्तों देख सकते हैं वॉलपेपर हम अपना लगा सकते हैं इसमें। और दोस्तों इसमें पावर सेविंग मोड भी मिलता है हमें, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और हम सिम कार्ड इसमें देख लेते हैं, अभी मैंने इसमें कोई सिम नहीं लगा रखी। एप्लीकेशन में जाके कॉल्स में जाके देख लेते हैं। तो दोस्तों ऑल कॉल्स में भी जाके देख लेते हैं। इसमें हमें दोस्तों कॉल रिकॉर्डिंग या ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग हमें नहीं मिलती है। और इसमें हमें कोई फोर जी सिम नहीं चलेगी। इसमें आप जियो, बहुत से लोग पूछते हैं इसमें जियो की सिम चल जाती है, तो इसमें जियो की सिम नहीं चलती, देख सकते हैं। इसमें अलार्म, कैलकुलेटर का फंक्शन मिलता है। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है इस सेट की। अगर दोस्तों वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.